नमस्कार दोस्तों, G20 shikhar sammelan 2023 भारत के अंदर ट्रेंडिंग जो current affairs की अगर हम बात करते हैं तो वो बनेगा दोस्तों G20 शिखर सम्मेलन आपका, G20 summit. अब देखिए यहां से आगे होने वाली एग्जाम है ना, जो अगले एक साल तक जो भी एग्जाम होगी ना, वहां पर एक क्वेश्चन G20 शिखर सम्मेलन से जरूर पूछा जाएगा दोस्तों। आज जो यहां पर मैं क्लास लेकर आया हूं, शायद ये मानकर चलो कि आपके एक पर्सन यहां से पक्का हर एग्जाम के अंदर होगा। टॉप 25 एमसीक्यूज लेकर आया हूं G20 शिखर सम्मेलन से। तो जो भी साथी हमारे साथ जुड़ रहे हैं, वीडियो को लाइक शेयर और जो नए साथी जुड़ रहे हैं वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें दोस्तों। कुल 25 क्वेश्चन रहेंगे और जिन क्वेश्चनों की व्याख्या की आवश्यकता होगी उनकी व्याख्या भी आपको साथ में बताई जाएगी दोस्तों। चलिए एक एक क्वेश्चन को आपको ध्यान से देखते हुए आगे बढ़ना है। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे लेकर आ रहा हूं, जो स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है। G20 शिखर सम्मेलन 2023 की मेजबानी किस देश ने की दोस्तों? भारत, कनाडा, जर्मनी या बेल्जियम? आपका जो सही उत्तर यहां पे रहेगा वो रहेगा दोस्तों भारत। अब देखिए यहां से G20 शिखर सम्मेलन का जो भारत में 9 और 10 सितंबर को, 10 सितंबर 2023 को आयोजन किया गया सम्मेलन का, ये कौन सा सम्मेलन था? ये 18वां सम्मेलन था। कौन सा था? 18वां G20 का शिखर सम्मेलन था दोस्तों। समझ गए? एक एक जानकारी आपके लिए यहां से इंपॉर्टेंट बनने वाली है। आगे चलिए, अब देखिए 19वां कहां पर होगा, 17वां कहां पर हुआ था, तो ये जानकारी आगे क्वेश्चनों में आती जाएगी आपके पास। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलिए, क्वेश्चन नंबर 2, G20 शिखर सम्मेलन 2023 की अध्यक्षता किसने की दोस्तों? द्रौपदी मुर्मू, नरेंद्र मोदी, ऋषि सुनक या जो बाइडन? G20 शिखर सम्मेलन 2023 की अगर अध्यक्षता की हम बात करते हैं तो वो की थी, आपका जो सही उत्तर रहेगा ऑप्शन 2 यहां पे रहेगा, नरेंद्र मोदी ने। किसने की थी? नरेंद्र मोदी ने की थी दोस्तों। अब देखिए सम्मेलन की अध्यक्षता नरेंद्र मोदी ने की, लेकिन यहां से दो क्वेश्चन और बन रहे हैं, वो देखिए, दो फैक्ट है वो देखिए आपके। लोगो क्या था इस बार का? खिलता हुआ कमल का, खिलता हुआ कमल दोस्तों, खिलता हुआ कमल। दूसरी बात, इस बार की थीम क्या थी? वसुधैव कुटुंबकम, one earth one family one future, one earth one family one future दोस्तों। तो लोगो खिलता हुआ कमल, थीम वसुधैव कुटुंबकम दोस्तों। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर 3 की ओर चलिए। G20 शिखर सम्मेलन का ये कौन सा संस्करण था जो 2023 के अंदर नई दिल्ली के अंदर आयोजित किया गया?
ये कौन सा संस्करण था जिस जो आपका G20 शिखर सम्मेलन है उसका दोस्तों बताइए, सोलहवां, सत्रहवां, अठारहवां या उन्नीसवां? ये था आपका अठारहवां शिखर सम्मेलन। अब क्वेश्चन तो ये भी बनेंगे कि सर इसकी स्थापना कब हुई थी, तो थोड़ा सा वेट कीजिए, 25 क्वेश्चन है कंप्लीट, एक एक पॉइंट है ना, उससे आपका जानकारी यहां पर मिल जाएगी दोस्तों। आगे चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में। अगला आपका, भारत में G20 सम्मेलन का आयोजन कहां हुआ? Arun Jaitley stadium New Delhi, Rudraksh convention centre Uttar Pradesh, Narendra Modi stadium Gujarat, Bharat Mandapam New Delhi. सही यहां पे रहेगा ऑप्शन आपका 4 दोस्तों, भारत मंडपम नई दिल्ली के अंदर दोस्तों। अब देखिए भारत मंडपम को लेकर आपके क्वेश्चन बनने वाले हैं, तो उनके बारे में अगला क्वेश्चन आपकी जानकारी के लिए आएगा और यहां पर जो आपका सही ऑप्शन रहेगा ऑप्शन 4 रहेगा। अगला क्वेश्चन, भारत मंडपम का उद्घाटन 26 जुलाई 2023 को नई दिल्ली में किसके द्वारा किया गया दोस्तों? पहले बता देता हूं, भारत मंडपम ऑप्शन है, आप कमेंट करो। भारत का, भारत का सबसे बड़ा, सबसे बड़ा क्या है ये? कन्वेंशन सेंटर है दोस्तों। भारत का सबसे बड़ा कन्वेंशन सेंटर है ये भारत मंडपम। 26 जुलाई 2023 को इसका उद्घाटन किया गया था, किसके द्वारा? नरेंद्र मोदी के द्वारा, भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा दोस्तों। नेक्स्ट, अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। भारत मंडपम में G20 शिखर सम्मेलन 2023 के आयोजन स्थल पर 25 फीट है ये, 25 फीट ऊंची किसकी प्रतिमा स्थापित की गई? भारत माता, नटराजन, कमल का खिलता हुआ फूल या अशोक चिन्ह? किसकी प्रतिमा थी दोस्तों? बहुत इंपॉर्टेंट और अच्छा क्वेश्चन आपके लिए। किसकी थी ये? नटराजन की थी दोस्तों। अब देखिए जो नटराजन की है ये, ये प्रतिमा जो स्थापित की गई थी ये 19 टन की थी दोस्तों, 19 टन इसका कुल वजन था। समझ गए यहां से। दूसरी बात, ये अष्ट धातु से बनी हुई है, अष्ट धातु से बनी हुई प्रतिमा है दोस्तों ये, जिसके अंदर सोना है। क्या क्या चीज है इसके अंदर? सोना है इसके अंदर, चांदी है इसके अंदर, सीसा है इसके अंदर, तांबा है इसके अंदर, टिन है इसके अंदर, टिन के अलावा पारा है, लोहा है, लोहा और लोहा के अलावा जस्ता भी है। ये आठ धातुएं मिलाकर इसका निर्माण वह किया गया। ये तो हो गया इसकी जानकारी। इसके अलावा देखिए इसको नटराजन की जो मूर्ति है इसको बनाया किसने था, समझ गए। यहां पे एक तमिलनाडु राज्य के, तमिलनाडु राज्य है ना, इसके क्या है, मूर्तिकार है जिनका नाम है देव सेनापति। देव सेनापति, देव सेनापति सतपति, इनके पुत्रों ने इसका निर्माण है वो किया था दोस्तों, समझ गए। आगे चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में, G20 समूह की स्थापना कब हुई थी? देखिए एक एक क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आएगा, उन्नीस सौ पंचानवे, उन्नीस सौ संतानवे, उन्नीस सौ निन्यानवे या उन्नीस सौ अंठानवे। G20 समूह की स्थापना हुई थी मित्रों, आपका सही रहेगा ऑप्शन तीन, उन्नीस सौ निन्यानवे के अंदर। G20 समूह है, इसकी स्थापना उन्नीस सौ निन्यानवे के अंदर सात देश है ना, सात देश जिनके नाम बताऊंगा मैं आपको, सात देश के जो विदेश मंत्री है, विदेश मंत्री उन्होंने की थी। अब देखिए क्वेश्चन कैसा बनेगा, थोड़ा डीपली अगर जाएगा ना क्वेश्चन तो यह बनेगा कि G20 की स्थापना के समय सात देशों में इनमें से कौन सा शामिल नहीं था। तो ये सात देश थे, पहला अमेरिका, पहला है आपका अमेरिका, दूसरा है ब्रिटेन जो दक्षिणी अमेरिका जो महाद्वीप है वहां पर स्थित है, कनाडा उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में स्थित है, जर्मनी, जर्मनी के अलावा फ्रांस, जापान और इटली। ये सात देश थे, इनके जो विदेश मंत्री थे उनके द्वारा इसका स्थापना की गई थी दोस्तों, समझ गए। अब दूसरी बात, उन्नीस सौ निन्यानवे में ही भारत इसमें शामिल हुआ था। भारत उन्नीस सौ निन्यानवे के अंदर इसके अंदर शामिल हो गया था दोस्तों। आगे चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में, अगले G20 शिखर सम्मेलन का आयोजन किस वर्ष किया जाएगा? अगला G20 शिखर सम्मेलन किस वर्ष उसका आयोजन किया जाएगा? तो सही आपका रहेगा ऑप्शन चार, 2024 के अंदर, 2024 में। इसे कहां पर आयोजित होगा आगे क्वेश्चन आएगा तो अभी उसकी जानकारी नहीं दूंगा, लेकिन यहां पर देखिए अगला अगला यानी 19वां होगा ये शिखर सम्मेलन। अब देखिए सत्रहवां कहां पर हुआ, अठारहवां कहां पर हो गया और पहला कहां पर हुआ था, पहला, यह जानकारी इंपॉर्टेंट है। सत्रहवां कहां पर हुआ था? सत्रहवां शिखर सम्मेलन हुआ था इंडोनेशिया में, इंडोनेशिया में कब हुआ था? 2022 के अंदर दोस्तों, समझ गए। 18वां भारत में हुआ। पहला कहां पर हुआ था? वॉशिंगटन के अंदर, वॉशिंगटन डीसी। कहां पर है ये? अमेरिका। यहां पर पहला शिखर सम्मेलन है G20 का, वो सबमिट हुआ था दोस्तों, समझ गए। ये हुआ था 2022 में। अब पहला शिखर सम्मेलन है ना इसका, ये कब हुआ था? ये क्वेश्चन भी आपके लिए इंपॉर्टेंट बन सकता है। 2008 में हुआ था ये, 2008 के अंदर, याद रखना ये। आगे चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में, वर्ष 2024 में G20 शिखर सम्मेलन के कौन से संस्करण का आयोजन किया जाएगा? कौन सा संस्करण रहेगा दोस्तों? ऑप्शन एक 19वां संस्करण रहेगा, ऑप्शन एक आपका सही रहेगा। आगे चलिए नेक्स्ट, वर्ष 2024 में G20 शिखर सम्मेलन के 19वें संस्करण की अध्यक्षता कौन सा देश करेगा? कौन सा देश करेगा 19वें संस्करण जो 2024 में आयोजित होगा? सही ऑप्शन ऑप्शन दो ब्राजील करेगा दोस्तों, ऑप्शन दो है जो सही रहेगा। आगे चलिए, G20 के सदस्य में शामिल है। G20 नाम से पता चल रहा होगा आपको, G20 20 देशों का समूह है। G20 का अर्थ क्या होता है? 20 देशों का समूह है दोस्तों। मतलब इसके अंदर कौन कौन से देश, कितने देश है? तो ऑप्शन तीन देखिए आपका, 19 देश और यूरोपियन संघ है ना, वो इसके अंदर क्या है, शामिल है दोस्तों। अब देखिए ये 19 देश है कौन कौन से? जर्मनी है आपका, थोड़ा ध्यान से देख लेना, यहां से क्वेश्चन बन सकता है। यूएसए है आपका, रूस है आपका, यूके है आपका, जापान है, जापान के बाद भारत है, भारत के बाद सऊदी अरब है, सऊदी अरब है, सऊदी अरब के बाद इंडोनेशिया है, इंडोनेशिया, इंडोनेशिया के बाद में तुर्की है, तुर्की के बाद में ऑस्ट्रेलिया है, ऑस्ट्रेलिया है, ऑस्ट्रेलिया के बाद अर्जेंटीना है, अर्जेंटीना के बाद ब्राजील है, ब्राजील, ब्राजील के बाद अगर हम बात करते हैं साउथ अफ्रीका, साउथ अफ्रीका इसका हिस्सा है, साउथ कोरिया इसका हिस्सा है, कनाडा है। देखिए ये इंपॉर्टेंट है, यहां से क्वेश्चन बनेगा आपके। फ्रांस है, फ्रांस के अलावा चीन है, चीन के प्रधानमंत्री ने इस बार शिरकत की थी, राष्ट्रपति ने नहीं की थी दोस्तों, ये भी याद रखना है। मैक्सिको है, मैक्सिको इसका भाग है, और European country, European Union, European संघ, यूरोपियन यूनियन है वो इसका भाग है। ये 19 देश और एक यूरोपियन संघ है वो G20 के सदस्यों में शामिल है दोस्तों। आगे चलिए नेक्स्ट में, G20 का मुख्यालय कहां स्थित है? यह भी अच्छा क्वेश्चन आपके लिए। देखिए G20 का जो मुख्यालय है, जिस देश में इसका सम्मेलन आयोजित किया जाता है उसको ही एक साल के लिए मुख्यालय दे दिया जाता है, उसको ही अध्यक्ष बना दिया जाता है। तो कोई मुख्यालय नहीं है इसका दोस्तों। वर्तमान में भारत के पास है अध्यक्षता, तो भारत मुख्यालय हो गया इसका। आगे चलिए नेक्स्ट में, भारत में आयोजित पहली G20 Sherpa बैठक की मेजबानी किस शहर ने की दोस्तों? पहली G20 Sherpa बैठक की मेजबानी किस शहर ने की थी? ऑप्शन एक आपका सही रहेगा, उदयपुर ने की थी। उदयपुर है राजस्थान के अंदर, उदयपुर है राजस्थान में, समझ गए आप। अब देखिए यहां से एक क्वेश्चन बनेगा, भारतीय शेरपा कौन बने? देखिए ये क्वेश्चन याद रखना, भारतीय शेरपा कौन थे दोस्तों? ये क्वेश्चन बनेगा आपके लिए, कौन थे? अमिताभ कांत। इस बार भारतीय शेरपा अमिताभ कांत थे दोस्तों। ये तो पहली बैठक हुई थी भारतीय से, यानी कि जो G20 Sherpa बैठक का दूसरा संस्करण है ना, वो केरल में आयोजित हुआ था। कहां पर? केरल के अंदर दोस्तों। आगे चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में, 2023 में भारत की G20 अध्यक्षता के तहत ऊर्जा मंत्रियों की बैठक कहां आयोजित हुई थी? G20 अध्यक्षता के तहत ऊर्जा मंत्रियों की जो बैठक हुई है, जो बी उन्नीस देश और एक यूरोपियन संघ है, यहां से ऊर्जा मंत्री आते हैं, इनकी जो बैठक होती है वो कहां पर आयोजित की गई थी? गोवा के अंदर। नंबर दो ऑप्शन आपका सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, जी दो हजार तेईस में G20 देश की कला प्रदर्शनी का आयोजन कहां हुआ था? कहां पर हुआ था दोस्तों कला प्रदर्शनी का आयोजन? G20 देशों की कला प्रदर्शनी का जो आयोजन है वो किया गया था पटना बिहार के अंदर। नंबर तीन ऑप्शन है जो सही यहां पे रहेगा दोस्तों। आगे चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर, 2023 में भारत की G20 अध्यक्षता के तहत कृषि कार्य समूह की पहली कृषि प्रतिनिधि बैठक कहां आयोजित हुई? पहली कृषि प्रतिनिधि बैठक यह आयोजित हुई थी इंदौर। कहां पर? इंदौर के अंदर दोस्तों। यह भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए रह सकता है। आगे चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में, 2023 में भारत की G20 अध्यक्षता के तहत पहले व्यापार और निवेश कार्य समूह की बैठक कहां आयोजित हुई? पहले व्यापार और निवेश कार्य समूह की बैठक है यह आयोजित हुई थी मुंबई महाराष्ट्र में, मुंबई महाराष्ट्र के अंदर। नंबर एक ऑप्शन आपका सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, 2023 में भारत की अध्यक्षता में G20 की पहली एंटी करप्शन वर्किंग ग्रुप की बैठक कहां आयोजित हुई? 19 देश, एक यूरोपियन यूनियन, इनकी जो एंटी करप्शन वर्किंग ग्रुप की बैठक है वो कहां पर आयोजित की गई थी? यह की गई थी गुरुग्राम। और गुरुग्राम दिल्ली मत कर देना, गुरुग्राम आपका हरियाणा में है, हरियाणा में। तो ऑप्शन दो है जो यहां पे सही रहेगा आपका। अच्छा क्वेश्चन है ये भी। आगे चलिए नेक्स्ट में, 2023 में G20 विदेश मंत्रियों की बैठक कहां आयोजित हुई थी? G20 विदेश मंत्रियों की बैठक कोलकाता, देहरादून, नई दिल्ली या पणजी। विदेश मंत्रियों की, और इन्हीं विदेश मंत्रियों ने G20 की शुरुआत की थी, सात देशों के विदेश मंत्रियों ने मिलकर दोस्तों। इसका जो आयोजन है वो किया गया था नई दिल्ली के अंदर। कहां पर आयोजित हुई थी ये? नई दिल्ली में। तीन नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। अगला क्वेश्चन नंबर 20, G20 देशों के विकास मंत्रियों की बैठक की मेजबानी किस भारतीय शहर ने की? जो G20 दे, देश है उनके जो विकास मंत्री है उनकी जो बैठक हुई थी वो कहां पर हुई थी? वाराणसी के अंदर, यूपी वाराणसी। तो नंबर चार ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 21 में चलिए, अप्रैल 2023 में भारत की G20 की अध्यक्षता के दौरान G20 कार्यक्रम की मेजबानी किस केंद्र शासित प्रदेश ने की? यह क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों आपका, और अच्छा क्वेश्चन बन सकता है। अप्रैल 2023 में भारत की G20 की अध्यक्षता के दौरान G20 कार्यक्रम की मेजबानी किस केंद्र शासित प्रदेश ने की थी? लद्दाख ने दोस्तों। नंबर एक ऑप्शन है जो आपका सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, 2023 के G20 सम्मेलन की सम्मेलन में भारतीय शेरपा कौन थे? पहले बता दिया मैंने, कौन थे कमेंट करके बताओ। और अगर ये क्लास आपको अच्छी लग रही है, ट्रेंडिंग है दोस्तों आज के समय में, या आज का मान के चलिए ये ट्रेंडिंग बना रहेगा एक साल तक, एक साल तक यहाँ से विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में क्वेश्चन बनते रहेंगे। तो इसके लिए इसको लाइक शेयर और जो नए साथी जुड़ रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करते जाइए दोस्तों। भारतीय शेरपा बने थे अमिताभ कांत दोस्तों। नंबर दो ऑप्शन आपका सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, G20 देशों के वित्त मंत्रियों और केंद्रीय बैंक गवर्नर की पहली बैठक का आयोजित हुई, कहां आयोजित हुई थी? यह आयोजित हुई थी बेंगलुरु कर्नाटका में। कहां पर? बेंगलुरु कर्नाटका के अंदर। समझ गए? अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 24 है। 2023 में वित्तीय समावेशन पर G20 समूह की पहली बैठक का आयोजित हुई, कहां आयोजित हुई थी दोस्तों ये पहली बैठक? वित्तीय समावेशन, यह क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बन सकता है। वित्तीय समावेशन पर हुई थी कोलकाता के अंदर। नंबर 4 ऑप्शन आपका सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, G20 शिखर सम्मेलन में हर साल स्थायी अतिथि के रूप में किस देश को आमंत्रित किया जाता है? 19 देश प्लस एक है यूरोपियन यूनियन। इनमें यह एक देश है जो शामिल नहीं है, फिर भी इसको स्थायी अतिथि के रूप में आमंत्रित किया जाता है। यह देश कौन सा है? स्पेन है। कौन सा है? स्पेन। नंबर 1 ऑप्शन आपका सही रहेगा। तो G20 शिखर सम्मेलन 2023 से जुड़े हुए 25 क्वेश्चन आपके सामने रख दिए मैंने। आपका प्यार इसमें है कि आप वीडियो को अधिक से अधिक लाइक, शेयर और नए साथी चैनल को सब्सक्राइब करें। किसी भी प्रकार का कोई डाउट है या जानकारी लेना चाहते हैं तो यहाँ पर इंस्टाग्राम आईडी दे रखी है, जिस पर जाकर आप मेरे को मैसेज कर सकते हैं। सभी साथियों को धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।